Hello everyone, welcome to our YouTube channel PCP classes. तो आइए करते हैं Question no.: 29। तो ये जो Question no.: 29 है ये, अ, 3 मार्क्स का क्वेश्चन है, चैप्टर 1 रियल नंबर से लिया गया है। और ये जो सेम QuestionPaper का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहां से आप इस QuestionPaper को डाउनलोड कर सकते हैं। और इस क्वेश्चन को शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा मुझे मोटिवेट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। तो let's start this question. Prove that √3 is an irrational number. तो हमें इसे इरेशनल नंबर प्रूफ करना है। तो आइए लेट करते हैं इसको। सबसे पहले करने के लिए, अ, लेट इरेशनल हमको प्रूफ करना है, तो उसके अपोजिट रेशनल हमें अज्यूम करना पड़ेगा। तो let √3 is a rational number. तो अगर ये रेशनल नंबर है तो इसको हम लिख सकते हैं therefore √3 is equal to A upon B, जहाँ पे ये जो ए और बी है ये को प्राइम नंबर्स है, A and B are को, को प्राइम नंबर्स। तो अगर ए बी को प्राइम नंबर है तो इसको हम, अ, इस तरीके से लिख सकते हैं A is equal to √3 B. और जब हम स्क्वायरिंग करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो ये हो जाएगा A square is equal to three B square. तो इससे हमको ये पता लगता है कि जो 3 है, 3 is a factor of A square, और इसका ये मतलब हो गया कि 3 is a factor of A, और ये हो जाएगा इक्वेशन 1। अब हम यहाँ पे, अ, एक वैल्यू पुट करेंगे, put a is equal to three n in equation. तो जैसे हमने इक्वेशन 1, यहाँ पे हमें ये इक्वेशन 1 लेट करना है और ये इक्वेशन 2 लेट करना है। तो इक्वेशन 1 में हम a is equal to three n को पुट कर देंगे। तो जो ए स्क्वायर है तो थ्री एन स्क्वायर, हम इस ए की जगह पे थ्री एन लिख देंगे और इसका whole square is equal to three B square. तो ये हो जाएगा nine n square is equal to three B square. अब इसको हम अगर थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो इस तरीके से हम इसको काट सकते हैं, काट कर लिख सकते हैं। तो इधर हो जाएगा b square is equal to, अब हम इसको बस इंटरचेंज कर रहे हैं, तो b square is equal to three n square. तो यहाँ पे जो थ्री है इसको हम लिख सकते हैं three is a factor of b square. तो three is a factor of b square, it means three is a factor of b, three is a factor of b also. तो ये हो जाएगा थर्ड इक्वेशन, क्योंकि हमने यहाँ पे सेकंड मान रखा था, उसके बाद थर्ड इक्वेशन। तो जब आ, हम इसको फ्रॉम सेकंड एंड थर्ड, तो यहाँ से हमें ये पता लगता है कि three is a factor of A and three is a factor of B, जबकि यहाँ पे हमने ए एंड बी को को प्राइम नंबर बताया था। तो जो ए और बी है, जो को प्राइम नंबर है, ये क्या होते हैं, जो आ, किसी भी मतलब एक साथ ये एक टेबल पे नहीं आते, जैसे एट और नाइन, तो ये दोनों को प्राइम नंबर है क्योंकि एट और नाइन किसी भी साथ साथ एक टेबल में नहीं आते, मतलब इस दोनों का कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, तो हम उसको को प्राइम नंबर बोल सकते हैं। लेकिन जो यहाँ पे हमने प्रूफ किया है सेकंड एंड थर्ड में कि जो थ्री है वो ए का भी फैक्टर है और जो थ्री है वो बी का भी फैक्टर है, तो मतलब थ्री कॉमन फैक्टर हो गया इस ए और बी का। तो वही चीज़ हम यहाँ पे लिखेंगे कि from second and third three is a common factor of A and B. तो अगर ए और बी का अगर थ्री कॉमन फैक्टर है तो इसका मतलब ये हो गया कि but this contradicts the fact that A and B are co-prime numbers. तो ये कॉन्ट्राडिक्शन यहाँ पे आता है कि A and B co prime numbers है, क्योंकि यहाँ पे को प्राइम नंबर हमने बोला था और यहाँ पे तीन कॉमन फैक्टर आ रहा है, तो जो कि एक कॉन्ट्राडिक्शन है। और ऐसा इसीलिए आया है, this is due to the fact कि this is due to our incorrect assumption, our incorrect assumption that root three is rational. तो ऐसा इसीलिए आया है क्योंकि हमने √3 को रेशनल माना, जबकि हम जानते हैं जो √3 है वो रेशनल नंबर नहीं होता। तो अगर हम गलत सोचेंगे तो गलत ही रिजल्ट आएगा। तो इसीलिए so we conclude that, so We conclude that √3 is irrational. तो ऐसा हम बोल सकते हैं कि जो √3 है वो इरेशनल नंबर है, सॉरी इरेशनल। और, अ, इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को प्रूव कर लेंगे। तो यहाँ पर इस होल प्रोसेस में जो, अ, समझने वाली बात है, एक तो है यहाँ पे जैसे हम A square is equal to three B square हम करते हैं और यहाँ पे हम ये लिखते हैं कि 3 is a factor of A square and 3 is a factor of A. तो मैं यहाँ पे एक अलग से थोड़ा स्पेस लेके मैं आपको इसको बताता हूँ कि एक्चुअली में ये क्या है। कि जैसे अगर मान लीजिए कि जैसे 16 है तो 16 को हम कैसे लिख सकते हैं, तो 16 को लिख सकते हैं two into two into two into two, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन। तो इस तरीके से तो ये जो, अ, 16 है इसको हम लिख सकते हैं 4 स्क्वायर, और जो 4 स्क्वायर है तो इसको हम लिख सकते हैं 4 इंटू फोर, तो ये 2 टाइम्स है। तो अगर ये जो 4 है ये 4 स्क्वायर का फैक्टर है, जो जैसे ये 4 स्क्वायर है तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पे ए स्क्वायर लिखा है तो A square is equal to three B square है, तो इसमें जो एक वैल्यू आ रहा है 3, तो इधर क्या है, इधर मतलब मल्टीप्लाई में 3 इंटू बी इंटू बी और इधर है ए स्क्वायर। तो अगर थ्री ए स्क्वायर का फैक्टर है, जैसे 4 इस 4 स्क्वायर का फैक्टर है, मतलब 16 का फैक्टर है, तो ये जो 4 होगा ये इस 4 का भी फैक्टर हो जाएगा। तो जैसे ये 4 का स्क्वायर है और अगर हम इसकी जगह सिर्फ 4 को ले लें तो यहाँ पे सिर्फ एक ही 4 बचेगा, मतलब ये जो 4 है ये इस 4 का भी फैक्टर होगा। तो वही बात हम यहाँ पे देखते हैं कि अगर जो 3 है वो ए स्क्वायर का फैक्टर है तो ये जो 3 है वो इस ए का भी फैक्टर हो जाएगा। तो इसीलिए हम ये चीज़ यहाँ पे लिखते हैं। तो, अ, एक तो ये हम ये चीज़ यहाँ लिखते हैं और एक दूसरी जगह पे हम यहाँ पे लिखते हैं। दूसरा जो यहाँ पे है ये कॉन्ट्राडिक्शन, तो जो ये कॉन्ट्राडिक्शन है तो यहाँ पे एक, अ, जैसे कि एग्जांपल है कि मुझे चाइनीज़ पसंद नहीं है लेकिन मैं चाउमीन खाता हूँ, तो यहाँ पे ये कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है कि मैं चाउमीन खाता हूँ तो मुझे चाइनीज़ पसंद कैसे नहीं है, उसी को तो हम बोलते हैं। तो इसी बात को हम कॉन्ट्राडिक्शन बोलते हैं कि यहाँ एक तरफ तो हम रेशनल नंबर बोल रहे हैं √3 को, लेकिन हम जानते हैं कि ये इरेशनल है। तो क्योंकि हम गलत सोचते तो यहाँ पे जैसे ए और बी के अंदर जो कॉमन फैक्टर है वो 3 आ रहा है, तो अगर यहाँ पे अगर को प्राइम नंबर है जैसे कि 8 और 9 है तो इसमें कुछ ही कॉमन नहीं आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कॉमन आ रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे ये, ये कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है। तो इसीलिए हम इस चीज़ को हम बोल सकते हैं कि जो हमने सोचा है वो चीज़ हमने गलत ही सोचा है, क्योंकि गलत सोचने से ही गलत रिजल्ट आ रहा है, इसी को हम कॉन्ट्राडिक्शन बोलते हैं। तो, अ, आई होप कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.